बैगन की खेती हम कई सालों से करते आए हैं और हर साल हम यहाँ पर थोड़ा बहुत चेंजमेंट करते रहते हैं। इस साल भी हमने यहाँ पर कुछ बदलाव किया है। किस तरीके से हमने यहाँ पर मैनेजमेंट किया है, कैसे प्लांटेशन किया है, क्या गैप रखा है और कौन सा सीड हमने यहाँ पर प्रयोग किया है, इसके विषय में आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को जानकारी देने वाले हैं। किसान भाइयों नमस्कार, मैं farmer Rahul Patel Panchavati organic farm में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूँ। किसान भाइयों, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मल्चिंग लगी हुई है और बैगन का प्लांटेशन हुआ है, करीब 20 दिन के पौधे हो चुके हैं। लेकिन यहाँ पर एक बात हम आपको यहाँ क्लियर कर देना चाहते हैं, यहाँ पर हम ड्रिप का प्रयोग नहीं कर रहे हैं, हम फ्लड से ही यहाँ पर मल्चिंग का प्रयोग कर रहे हैं। किसान भाइयों, पिछले एक साल से हमने मल्चिंग का प्रयोग करना शुरू किया था और अब लगभग हर एक फसल में हम मल्चिंग का प्रयोग करते हैं क्योंकि इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। मल्चिंग की वजह से यहाँ पर घास नहीं उगती है, कीड़े कम लगते हैं, नमी बराबर बनी रहती है और जड़ों का ग्रोथ अच्छा होता है और भी काफ़ी कुछ फ़ायदे होते हैं मल्चिंग के और इस वजह से हम यहाँ पर हर फसल में मल्चिंग का प्रयोग करते हैं। ये जो मल्चिंग है, इससे पहले इसका प्रयोग तरबूज और खरबूज की फसल में हुआ था, तो यहाँ पर जो मल्चिंग का प्रयोग किया गया है वही पुरानी मल्चिंग लाकर लगाई गई है। तो एक तरीके से हम मान कर चल सकते हैं कि ये हमारी मल्चिंग फ्री ऑफ कॉस्ट है, लगाने का खर्चा है। यहाँ पर जो बेड बना हुआ है, हमने टिलर के माध्यम से बेड बनाया हुआ है। बेड बनाते समय ही बेसल डोज में इसमें काफ़ी कुछ खाद का प्रयोग किया गया है। एसएसपी, फ्यूराडान, ह्यूमिक एसिड और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का भी प्रयोग हमने इसमें किया था और फिर इसके बाद यहाँ पर प्लांटेशन हुआ है। प्लांटेशन 29 जुलाई को हुआ था और प्लांटेशन के समय इसमें हमने जड़ों का उपचार किया था। तो जड़ उपचार करने के बाद हमने प्लांटेशन किया था, इसमें एक दो ड्रेंचिंग भी हुई थी और अभी आप देख सकते हैं 18 दिन के जो प्लांट है इसमें कितनी अच्छी यहाँ पर ग्रोथ है। किसान भाइयों, यहाँ पर प्लांटेशन के बाद जब इसमें नए नए ब्रांच निकलते हैं तो यहाँ से इसकी 3G cutting भी हम करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ब्रांच का जो ऊपरी टिप था इसको हमने यहाँ से कट कर दिया है और इधर से भी जो टिप है इसको कट कर दिया था और अब देख सकते हैं कितनी अधिक संख्या में यहाँ से ब्रांचें निकल रही हैं। अभी ये ब्रांच निकलेंगी, पौधे का ग्रोथ कुछ और होगा, करीब 20 और 25 दिन के आसपास फिर से हम इसकी एक बार कटिंग कर देंगे। तो इस तरीके से हम बैगन में हर बार 3G cutting करते हैं और इससे हमें काफ़ी फ़ायदा भी मिलता है, क्योंकि इस तरीके से कटिंग करने के बाद से जिसकी जो भी नई ब्रांचें निकलती हैं ये सब ब्रांच नीचे से निकलेंगी और आगे जब इसमें मिट्टी चढ़ा दी जाएगी तो पौधे का जो मेन बैलेंस होगा वो जड़ों के पास से कई ब्रांच रहेंगी तो बैलेंस बनकर रहेगा। और यदि हम इसकी कटिंग नहीं करेंगे तो इसका सिंगल स्टेम ऊपर तक जाएगा, पौधा पहले तो ऊपर जाएगा, कमज़ोर रहेगा और जितने भी ब्रांच निकलेंगी ऊपर से ब्रांच निकलेंगी तो उसका जो बैलेंस है वो सही नहीं बैठेगा। तो इसलिए बैगन में 3G cutting ज़रूरी होती है, क्योंकि पौधे वजनी होते हैं और इसमें फल भी अधिक लगते हैं, तो पौधे को गिरना नहीं चाहिए। सपोर्ट के लिए इसमें पहले से 3G cutting करेंगे, मिट्टी अधिक इसमें नीचे से मिट्टी चढ़ जाएगी तो पौधा इसमें अधिक स्टेबल रहेगा, मजबूती से खड़ा रहेगा।
यहाँ पर हमने कुल चार वैरायटियों का बैगन लगाया हुआ है। किनारे की साइड्स में दो लाइन में हमने सनग्रो कंपनी का 704 बैगन लगाया हुआ है और ये वैरायटी हम पहले भी लगा चुके हैं, काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन आता है। इसके बाद हमने यहाँ पर बीच में गोल बैगन लगाया हुआ है जो कि बी कंपनी का बीर बैगन होता है और ये बैगन जो प्लांट है बैगन की, ये हमारा बी कंपनी का बीर है। और इसी साइड में हमारा एक नाली बनेगी, उस नाली के बाद हमारा जो बैगन लगा हुआ है ये बी कंपनी का नवीना बैगन लगा हुआ है। और किसान भाइयों, यहाँ पर दाहिने साइड में बात करें, जो पूरब साइड्स में हमारे बैगन लगे हुए हैं, ये सनग्रो कंपनी के 704 जैसे ही बैगन होते हैं। ये हमारा कलश कंपनी का माझे बैगन है, ये भी पिंक कलर में ही होता है और इसकी लंबाई 704 जैसी होती है। तो किसान भाई, इस तरीके से टोटल चार वैरायटियों के बैगन का प्रयोग किया है। इस तरीके से यदि हम कई वैरायटियों के बैगन का प्रयोग करते हैं तो इसमें रिस्क कम होता है और हर एक बैगन में इसमें पॉलिनेशन भी अच्छा होता है और फलों की संख्या अच्छी आती है। इस तरीके से हम हमेशा कई अलग अलग वैरायटियों के बैगन मिक्स करके ही लगाते हैं और पिछली बार भी हमने दो टाइप के बैगन लगाए हुए थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं बेड बनाकर मल्चिंग यहाँ पर हमने बिछाया है और यहाँ पर जो पौधों का ग्रोथ है ये काफ़ी अच्छा ग्रोथ है और यहाँ पर जो पौधे लगे हुए हैं सब में नई नई ब्रांचें काफ़ी अधिक संख्या में भी आ गई हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ उस साइड में जो हमारे पौधे ऐसे लगे हुए हैं जहाँ पर हम बेड नहीं बना पाए थे क्योंकि बरसात काफ़ी था और बरसात की वजह से बेड नहीं बन पाए थे, लेकिन मल्चिंग हमने वैसे ही बिछा दिया था और वहाँ पर भी आप देख सकते हैं जो उनकी ग्रोथ है काफ़ी यहाँ इसकी अपेक्षा काफ़ी कम है। तो यहाँ पर आपको दिखाएंगे क्या ऐसी वजह रही है जिसकी वजह से ग्रोथ काफ़ी प्रभावित हुआ है। इस साइड में आप देख सकते हैं जो यहाँ पर बेड बना हुआ था, इसके एक साइड में तो बेड बना हुआ है लेकिन दूसरी साइड में बेड नहीं बना हुआ है। और यहाँ के पौधों का ग्रोथ और इस साइड के पौधे का ग्रोथ और इसके बाद वाली लाइन के पौधे का ग्रोथ, तीनों में अंतर है। इससे बाद वाले में जिसमें दोनों साइड से बेड बना हुआ अच्छा ग्रोथ है, इस बीच वाले में जिसमें एक साइड से बेड बना हुआ है कम ग्रोथ है और इसके बाद वाला जो पौधे हैं इसमें काफ़ी कम ग्रोथ है। इसका कारण यही है क्योंकि जब बेड यहाँ पर नहीं बना हुआ होता है, पानी इसमें पूरा भर जाता है, तो इसके नीचे की जो मिट्टी है ये काफ़ी टाइट हो जाती है, जाम हो जाती है और इस वजह से पौधे के जड़ों का जो विकास है ये रुक जाता है, क्योंकि कठोर मिट्टी में पौधों के जड़ों का विकास कम होता है और इस वजह से पौधे ऊपर के साइड से पीलापन लिए हुए रहते हैं और उसका ग्रोथ भी नहीं होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो चार पाँच लाइनों में प्लांटेशन हुआ है, पौधों में काफ़ी पीलापन भी है, इसमें नई ब्रांचें भी बहुत कम आ रही हैं और ग्रोथ धीमा है। तो इसलिए हम हमेशा कहते हैं कि जब भी यहाँ पर पौधों का प्लांटेशन करना चाहिए, पहले से ही हमें यहाँ पर बेड बना लेना चाहिए और बेड हमें हल्की बेड बना कर रखना चाहिए, वहाँ पर प्लांटेशन करना चाहिए। यदि आप मल्चिंग का प्रयोग नहीं भी कर रहे हैं तो भी आपको बेड बनाकर ही यहाँ पर प्लांटेशन करना चाहिए। आप एक बार बेड बनाकर प्लांटेशन करेंगे, पौधों के पास की जो मिट्टी रहेगी वहाँ पर पोरोसिटी बनी रहेगी और यहाँ पर बरसात में जो पानी लगेगा भी वो नाली के माध्यम से बाहर चला जाएगा। और क्योंकि पौधे के जड़ों का विकास जितनी जल्दी से होता है, ऊपर से पौधों का विकास भी उतनी ही जल्दी से होगा। तो एक बार यदि आपके पौधे चल गए तो आगे बहुत ही तेज़ी से आपके पौधों का विकास होता रहेगा।
तो इस तरीके से जब पौधों के जड़ों का ग्रोथ अच्छा रहेगा तो वो भोजन को भी अच्छे से ग्रहण करेंगे और आपका पौधों का विकास अच्छा होगा, फल भी अच्छे आएंगे। तो किसान भाइयों, कुछ यही जो तरीका होता है जो हम यहाँ पर अपने बैगन की फसल में अपनाते हैं और अच्छी ग्रोथ यहाँ पर लाते हैं। तो हमारा जो बैगन का फसल रहा है इसमें हमेशा हमें अच्छा profit हुआ है। पिछली बार भी हमने एक चौथाई एकड़ में बैगन लगाया था और प्रति एकड़ के हिसाब से करीब तीन लाख बीस हज़ार का नेट profit निकल कर आ रहा था। और इस बार भी हमारा एक चौथाई एकड़ लगा हुआ है और यहाँ से हमारा जो टारगेट है यहाँ पर एक चौथाई एकड़ से करीब एक लाख दस हज़ार से एक लाख बीस हज़ार profit निकालने का टारगेट है। प्रोडक्शन हमारे ऊपर है, प्रोडक्शन हम अपने हिसाब से लाएंगे। मार्केट रेट जैसा भी रहता है उस हिसाब से हमें यहाँ पर profit होगी। और यहाँ पर किसान भाइयों, खेती में और ख़ासकर सब्जियों में कभी भी रेट ऊपर नीचे चली जाती है, तो रेट तो अपने ऊपर नहीं रहता लेकिन प्रोडक्शन अपने ऊपर रहता है। यदि आप प्रोडक्शन अच्छा लाते हैं तो आपको घाटा तो कभी नहीं होगा, लेकिन आपको रेट भी अच्छा मिल जाए तो आप बहुत अच्छा फ़ायदा निकाल सकते हैं। हमारी आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और एक नई वीडियो के साथ जल्दी आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।